यह इसका control panel है इसकी उपर वाली जो नॉब है इसमें heating speed है medium low high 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 इसी उपर वाली knob की मदद जे हम इसकी heating speed को easily control कर सकते हैं Assalamualaikum viewers welcome back to our my channel कैसे हैं आप सब लोग उमीद है आप सब लोग खेरियस से होंगे आज मैं आपके लिए जिस product का review लाया हूँ वह है पैल का microwave oven 20 liter black classic plus इसका model है PMO 20BH विवर्द आप देख सकते हैं यह इसका control panel है इसकी उपर वाली जो नॉब है इसमें heating speed है medium low high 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 इसकी उपर वाली knob की मदद जे हम इसकी heating speed को easily control कर सकते हैं इसी दरह हम अगर नीचे वाली knob पे आजें तो यह इसका timer है इसका एक दो तीन लिखा हुआ है जहां पर हम इसका arrow को लेके जाएंगे उतने minute का time लग जाएगा और उतनी देर के बाद यह automatically back जाकी यह बंद हो जाएगा विवर्द आप यह देख सकते हैं इसका front panel fully black color में और silver का साथ में टच्च दिया हुआ हुआ है आप यह हैंडल बार भी देख सकते हैं बड़ाई खुबसूरत प्यारा black और silver में combination है इसका विवर्द आप देख सकते हैं इस model के ओप बड़ी ही खुबसूरत जैसे विवर्द आप इसके पैनल के टॉप पे देखते हैं बड़ाई खुबसूरत पैल का लोगो लगा हुआ है उसके साथ classic प्लस का लोगो लगा हुआ है जो इसके front panel की look को मजीद premium और खुबसूरत बनाता है next viewer हम इसको open कर लेते हैं और इसके interior की कुछ बात कर लेते हैं open करते ही आप देख सकते हैं कि यह इसका door बड़ाई खुबसूरत black color में है यह आप इसका push lock देख सकते हैं जिसको मैं आपको push करके आप down करके दिखा रहा हूँ यह push की मदद से हम इसको हाथ से इस hole में इसको pull क करेंगे और यह बंद हो जाता है इसको हम इसी तरह easily हाथ से खोल सकते हैं और इसको push करके बंद कर सकते हैं आगे viewers हम इसके interior की बात कर लेते हैं बड़ा यह खुबसूरत प्यारा सा white color का interior है left side पे आप इसका exhaust देख सकते हैं right side पे आप देख सकते हैं इसका exhaust भी है magneton gun भी है जो खाने के उपर पढ़नी नहीं चाहीं आगे हम बात कर लेते हैं bottom की जिसके अंदर एक अदर मोटर होती है और उसके ओपर यह ब्लॉक्स होता है यह मोटर ब्लॉक्स को गुमाती है और ब्लॉक्स के उपर class की plate लगती है जब हम नया oven open करते हैं तो इस ब्लॉक्स के उपर और अगर इसके interior की बात कर लें तो white color में बड़ा ही खुबसूरत shine में बड़ा ही प्यार बना हुआ है और इसके door की बात कर ले तो बड़ा ही खुबसूरत black color में इसका door बना हो विवर्स अब हम इसकी accessory की बात कर लेती हैं जो something इसके साथ में दी हुई है सबसे पहले है manual user हो था है इसको हम खोल लेते हैं तो इसके पहले ही पेज़ पर specification लिखी हुई है इस सपेसिफिकेसिकेशन के अदर इसके तमाम मालूमात लिखी हुई है कि मॉडल किया है यह कितने वाड़ लेता है input कितने आउपट लेता है इसकी लिटर बैस्टी इसकी dimension इसका net weight यह सब इसके उपर specification में लिखी हुई है इसके next page पे आप देख सकते हैं इसके control panel के बारे में तमाम मालूमात दी गई है जिसके मताबक उपर वाली knob जो है जिसके इसके speed mention है medium, low, high इस speed का क्या काम है और नीचे वाली knob जो timer है इसके अंदर time आप कैसे लगा सकते हैं इसके magneton gun के warranty और कंपनी के तमाम तर मालूमात लिखी हुई है next हम इस oven के plate size की बात कर लेते हैं इस oven का plate size 10 inch round में दिया गया है इसके साथ एक अदर रिंग दिया गया है जो plate को balance करने के लिए उता है दरम्यान में यह जो बार है इसके ओपर tape लगी होती है इस tape को हम उतार लेते हैं और इसके ओपर plate रखेंगे plate के जो cut है वो इस blocks के अंदर fix होंगे और plate जो है वो इस blocks और ring की मदद से round गूमेंगी और जिसके ओपर हम अपना खाना कोई भी रखेंगे और round गूमने की मदद से यह घाना easily गरम हो जाएगा तो जी विवर्स ये था हमारा आज का review उमीद है आप सब लोगों के पसंद आया होगा अगर आप चाहते हैं कि हम मस्जीद electronic home appliances के हवाले से अच्छे अच्छे review लाते रहें तो प्लीज स्पोर्ट कीजिए लाइक सबस्क्राइब करना ना बूलिएगा अलाद अलाद आपका हम्यो नासिर हो दुआओं में बहुत बहुत ही याद रखियेगा अल्लाँ हाफिज